सभी को नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का मैं अपने चैनल पर स्वागत करता हूं। आज के इस लेक्चर में एक इंटरनेशनल रिलेशन का एक मोस्ट इम्पोर्टेंट टॉपिक मैं कवर करने जा रहा हूं, जिसका कि नाम है भारतीय प्रवासी या Indian Diaspora. और ये भी हाल ही में जो 8 से लेके 10 जनवरी के बीच इंदौर मध्य प्रदेश में ये दिवस मनाया गया है। और ये जो भारतीय प्रवासी दिवस था ये 17 नंबर का था। और ये जो अब आने वाला जो भी एग्ज़ाम इस साल होगा, अगर उस एग्ज़ाम में अगर इंटरनेशनल रिलेशन से अगर मेंस का क्वेश्चन कोई पूछेगा, उसमें से एक क्वेश्चन ये रह सकता है। जहाँ तक बीपीएससी का बात है तो बीपीएससी पेपर फर्स्ट जीएस में इससे या तो शॉर्ट क्वेश्चन पूछ सकता है या तो लॉन्ग क्वेश्चन पूछ सकता है। या यूपीपीसीएस यूपीएससी में वहाँ पे आपका जो पेपर सेकंड है वहाँ आईआर पूछता है, या और अगर कोई स्टेट पे आप एग्ज़ाम दे रहे हैं तो उसके लिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो इस टॉपिक का जो भी क्वेश्चन बन सकता है और जो जो इसमें चीज़ें पढ़ना है उन सब चीज़ों को मैं बारी बारी से डिस्कस कर रहा हूँ। तो आप इसको वीडियो को ध्यान से देख लें और हो सके तो इसका नोट डाउन कर लें। और इसके पहले जो मैं इन करंट अफेयर्स या करंट अफेयर्स सीरीज में एक सीरीज शुरू किया था, जिसमें कि एक ना राजकोषीय संवाद का टॉपिक मैं कवर कर लिया हूँ। अब आज का ये प्रवासी भारतीय दिवस है, इसके बाद मैं एक और टॉपिक कवर करूँगा कल या परसों, जिसका कि जो भी हाल ही में एक वर्चुअल मीटिंग हुआ था, जिसका कि नाम था आपका ग्लोबल साउथ, ग्लोबल साउथ अभी हुआ था, जिसका मेज़बानी इंडिया ही किया था। तो उसमें जो आ, आपका जो मेनली जो विकासशील जितने भी देश हैं, खास करके दक्षिणी गोलार्ध के, उसमें सारे देश लगभग 120 से अधिक देश भाग लिए थे। तो उसको मैं टॉपिक कवर करूँ, वो भी बहुत इस बार के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे 68 आप दे रहे हो या 69 दे रहे हो या और भी कोई अगर आप मेंस का एग्जाम दे रहे हैं, तो ये दो जो है टॉपिक आगे कवर कर दूंगा। उसके बाद भी आगे समय समय पे जो भी करंट अफेयर्स है आईआर का रहे या आपका नेशनल लेवल का कोई भी अगर करंट अफेयर्स देगा तो उसको भी मैं कवर करता रहूँगा। चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। बाकी हाँ, जिसका, जिसको इसका पीडीएफ चाहिए, नीचे टेलीग्राम का लिंक दिया, वहाँ से आप जाके पीडीएफ को डाउनलोड कर सकते हैं। इसका पीडीएफ इंग्लिश में मिल जाएगा, हाँ कल उसका इंग्लिश में पीडीएफ आपको मिल जाएगा। अभी तो इंग्लिश में नहीं बन पाया, लेकिन हाँ कल इसका वहाँ पर टेलीग्राम पर रहेगा अवेलेबल। जिनका इंग्लिश मीडियम है वहाँ पर जाकर उसको डाउनलोड करके पढ़ सकते हैं। बाकी देखिए इसमें वही चर्चा में क्यों रहा है प्रवासी भारतीय दिवस की 8 से लेकर 10 जनवरी के बीच में इसको मनाया गया है इंदौर मध्य प्रदेश में। और ये जो पहली बार जो मनाने का जो आया था, ये एल एम सिंघवी समिति गठित हुआ था 2002 में, उसी के सिफारिश पे जो है ना 2003 से ये हर एक जो इसका जो ना मनाया जा रहा है ये। तो इसका सिंपल ध्यान रखना है आपको कि इसका आयोजन जो है ना पर जो है ना 2 साल में जो है ना किया जा रहा है। और क्योंकि इसी दिन जो है ना आपका 1915 में गांधी जी जो है ना साउथ अफ्रीका से कहाँ आए थे, इंडिया आए थे।
तो ये सब कुछ पीटी का डेटा है, अगर आप इसको याद रखेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि UPSC PT में वाले इस तरह से स्टेटमेंट बेस क्वेश्चन इससे पूछ चुका है। तो कब से मनाया जा, दो हज़ार तीन से मनाया जा रहा है, एल एम सिंघवी समिति की सिफारिश पे, और यह भी हर एक दो साल में इसका आयोजन किया जा रहा है। तो नेक्स्ट चलते अब यहाँ पे जो ए, जब ये मीटिंग हुआ, दिवस मनाया गया इंदौर में, तो यहाँ पे मोदी जी का कुछ जो है ना, उन्होंने जब भाषण या स्पीच जब दिए उद्घाटन समारोह में, उनका दो तीन जो स्टेटमेंट या जो कथन काफ़ी इंपॉर्टेंट आपके एग्जाम के लिए हो सकता है, या नहीं तो आप ऐसे स्टेटमेंट का आप यूज जो है ना जब भी मेंस का आंसर लिखें तो वहाँ कर सकते हैं। एक और मैं बोलना भूल गया, ये जो टॉपिक है आपको अगर हो सके तो ये ऐसे में पूछ सकता है कि भारतीय प्रवासी का क्या इंपॉर्टेंस है, या भारतीय प्रवासी विदेश नीति में कितना महत्व रखता है, या भारतीय प्रवासी सॉफ्ट जो पावर डिप्लो डिप्लोमेसी में कितना रोल प्ले करता है। तो ये आपको ऐसे के लिए भी आपको उसको तैयार करके रखना चाहिए, मतलब मेंस के साथ साथ ऐसे के लिए भी। तो यहाँ पे जो मैं इसीलिए ये मोदी जी का जो स्पीच का कुछ कुछ लाइन मैं यहाँ लिख दिया हूँ, ये पेपर कटिंग से ही लिया हूँ मैं। तो यहाँ पे देखिए वो कह रहे हैं कि आप मतलब आप मतलब कि भारतीय प्रवासी, भारत की विरासत, मेक इन इंडिया, योग और आयुर्वेद, भारत के कुटीर उद्योग और हस्तशिल्प के राष्ट्रदूत है। मतलब कि प्रवासी भारतीयों को मोदी जी ने राष्ट्रदूत की संज्ञा दिया। एक बहुत एक, एक बड़ा स्टेटमेंट है, तो आप ये जिक्र कर सकते हैं। अगर आप मेंस का आंसर लिखेंगे तो फर्स्ट लाइन में भूमिका में आप ये भी बात जिक्र कर सकते हैं। दूसरा, प्रवासी भारतीयों में हम वसुधैव कुटुम्बकम और एक भारत श्रेष्ठ भारत की व्यापक छवि देखते हैं, मतलब कि इनका ये भी स्टेटमेंट काफ़ी बेहतर है। और तीसरा कि अमृत काल में भारत की यात्रा में हमारे प्रवासी भारतीयों का महत्वपूर्ण स्थान है। ये तीनों स्टेटमेंट आप लिख लें और कहीं भी इसका यूज करेंगे तो आपको बेहतर मार्क्स मिलने का चांस रहेगा। बाकी इस बार को थीम जो था, क्योंकि बीपीएससी एक बार ना कोई संगठन था ब्रिक्स का शायद, हाँ ब्रिक्स का ही था, तो उसमें थीम पे क्वेश्चन बीपीएससी पूछ दिया था पैंसठवीं या छियासठवीं बीपीएससी, हमको भी याद नहीं आ रहा एग्जैक्ट। तो थीम पे जो क्वेश्चन जो पूछ देने का चांस जो अब बढ़ता जा रहा है, यहाँ तक इवन यूपीएससी में थीम पे क्वेश्चन पूछ रहा है मेंस में। तो ये थीम देखिए क्या है, प्रवासी अमृत काल में भारत की प्रगति के लिए विश्वसनीय भागीदार। That means कि अभी चूंकि हम लोग अमृत काल में प्रवेश कर रहे हैं, तो अब यहाँ पे इंडिया जो ग्रोथ करेगा, जो प्रगति करेगा, उसमें हमको जो है ना ये प्रवासी जितने भी लगभग चार से पाँच करोड़ भारत से बाहर रह रहे हैं हमारे प्रवासी, अब ये एक बहुत ही मतलब अच्छा भागीदार है, ऐसा इनका थीम है। तो आप इस पर भी जो है ना एक क्वेश्चन ऐसे बन सकता है, क्योंकि थीम पे ही ऐसे बनेगा। तो आप जो है ना इसको अच्छे से सोच लें कि अमृत काल में भारत की प्रगति, that means कि प्रगति का मतलब कि आर्थिक, सामाजिक और भी कई सारे भू राजनीतिक में कैसे कैसे योगदान कर सकता है और कैसे एक भागीदार बन सकता है, इन सब एंगल से इस आंसर को क्या करना है, लिखना है। और जब तक आप पूरा इस टॉपिक को नहीं पढ़ लेंगे तो ऐसे बड़े ऐसे को लिखना थोड़ा सा क्या होगा, मुश्किल होगा, क्योंकि ऐसे ऐसे में आपको कुछ ना कुछ मतलब कि नॉलेज चाहिए, बिना नॉलेज का इस ऐसे को आप उतना अधिक तक लंबा नहीं फेंक सकते हैं, इसलिए ऐसे को आपको कंटेंट तैयार करना पड़ेगा, थोड़ा सा लिखना भी पड़ेगा। नेक्स्ट है इसमें जो है ना, हाँ लेकिन देखिए इसका थीम तो भले ही ये था, लेकिन जो मेन जो इस बार जो जो इसका जो क्या जिस पे ये केंद्रित था ये दिवस, तो उसमें था यह सम्मेलन लैटिन अमेरिका के डायस्पोरा कनेक्शन पर केंद्रित था, क्योंकि इस बार जो मीटिंग हुआ है, जो दिवस मनाया गया है, इसमें दो जो जो अतिथि आए थे, गेस्ट आए थे, उसमें एक थे डॉक्टर मोहम्मद इरफान अली, ये चीफ गेस्ट थे, ये गुयाना के अध्यक्ष थे, और दूसरा आए थे चंद्रिका प्रसाद संतोखी, ये ये जो है विशिष्ट अतिथि थे, ये सूरीनाम के राष्ट्रपति थे। अगर कोई पीटी में पूछ सकते, देखिए ये थे इरफान अली चीफ गेस्ट थे और ये स्पेशल गेस्ट थे चंद्रिका प्रसाद संतोषी। इसका मतलब लैटिन अमेरिका के देशों को इस बार ज़्यादा तजर्बा दिया गया है ताकि इनके साथ कनेक्शन हमारा क्या हो जाए, बढ़ाया जाए। क्योंकि जब अंग्रेज था तो उसी समय हमारे जो कई सारे मजदूर, जिसको गिरमिटिया मजदूर कहा जाता है, वो कहाँ गए थे, इन सब देशों में गए थे अलग अलग काम करने के पर्पज़ से, और इसको मेनली अंग्रेज ने वहाँ पे इसको इन लोगों को ले गया था, तो तभी से हमारे लिए इन लोगों के साथ है। तो अब भारतीय प्रवासी की कुल संख्या जो है ना कितनी है, तो भारतीय प्रवासी की कुल संख्या मोटा मोटी जो है ना ये लगभग ये विदेश मंत्रालय का डेटा है, तो ये लगभग 4.7 करोड़ के आसपास है। इसमें से सबसे जो है ना अगर कुल मिला के देखा है तो सबसे अधिक संख्या में है खाड़ी देशों में। खाड़ी मतलब आपका सऊदी अरबिया हो गया, कतर हो गया, यूएई हो गया, इन सब देशों में सब मिला के ज़्यादा लगभग 10 लाख लगभग हर एक देशों में है, इन इन खाड़ी देशों में 10 लाख के आसपास हर एक देश में है। बाकी अमेरिका में लगभग 44 लाख के आसपास है, फिर यूके में है, फिर यूएई में लगभग 34 लाख है, कनाडा में लगभग 16 लाख है। बाकी अन्य देशों में सिंगापुर या और भी मलेशिया, चाइना, इन सब देशों में जो है ना Indian Diaspora जो है ना रहते हैं। तो लगभग मोटा इतना आप डेटा याद रखेंगे तो मेंस में आप इसको एलेबोरेट कर सकते हैं। बाकी अंतर्राष्ट्रीय जो माइग्रेशन रिपोर्ट है के अनुसार सर्वाधिक प्रवासी भारतीय के ही मूल के हैं अन्य देशों में, ये भी एक डेटा आप याद रख सकते हैं। नेक्स्ट, अब यहाँ तो ये हो गया कि कुछ फैक्ट एंड फिगर। अब यहाँ सबसे बड़ी बात है कि इन प्रवासी भारतीयों का क्या महत्व है, जो हमारे देश के बाहर ये लोग रहते हैं, इनका इंपॉर्टेंस क्या है। इनका देखिए इंपॉर्टेंस में पहली बात तो ये है कि स्वतंत्रता जब आंदोलन हमारे देश में हुआ था तो महात्मा गांधी साउथ अफ्रीका गए थे, तो वहाँ पे साउथ अफ्रीका में गांधी जी पहली बार जो सत्याग्रह और सविनय का जो प्रयोग करते वो पूरा सक्सेसफुल था, और वही आके इंडिया में वो यूज किए। इसका मतलब ये है कि साउथ अफ्रीका में गांधी जी इस टूल्स को यूज किए, उसका भारत में भी देखते हैं तो वही है कि स्वतंत्रता आंदोलन में भी इनका एक बड़ा जो है ना रोल है। दूसरा सांस्कृतिक विस्तार, कहीं ना कहीं धर्म, संस्कृति, शिक्षा, योग, सिनेमा का प्रसार जो है ना ये लोग करते हैं हमारे देश के बाहर, सबसे बड़ी बात है। नेक्स्ट इसमें आप लिख सकते हैं कि जो रेमिटेंस आता है, जो पैसा आता है, जो प्रेषण आता है, जो कि हमारे जो जो लोग विदेशों में काम करते हैं वहाँ से कमा के पैसा आप भेजते हैं, तो लगभग जीडीपी का लगभग तीन प्रतिशत पैसा आता है यहाँ पे। और अभी 2022 में जो ना लेटेस्ट डेटा है ये लगभग 100 जो है ना बिलियन डॉलर के आसपास पैसा आया है। ये बहुत बड़ी रकम है हमारे देश के आर्थिक विकास के लिए। बाकी परिवर्तन के लोग एजेंट हैं, that means परिवर्तन के एजेंट कैसे, क्योंकि ये लोग हमारे यहाँ आकर इन्वेस्ट करते हैं, टेक्नोलॉजी लाते हैं, पर्यटन को बढ़ावा देते हैं, औद्योगिक विकास करते हैं, कहीं ना कहीं ये जो चेंज करने के बड़े एजेंट हो सकते हैं। यही आपको लिखना है जब कभी अगर ऐसा ऐसे कभी पूछ दे तो अलग अलग एंगल से दिखना लिखना है। बाकी ये भारतीयों की पहचान है, जब हम विदेश जाते हैं तो हमारा विदेश में डंका कौन बजा रहा है, यही प्रवासी लोग मतलब कि बजा रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि भारतीय डायस्पोरा जहाँ वो रहते हैं जिस देशों में, वहाँ राजनीतिक आर्थिक क्षेत्रों में मजबूत पकड़ रखते, चाहे अमेरिका हो या इंग्लैंड हो या कनाडा हो या न्यूजीलैंड हो, ऑस्ट्रेलिया हो, कई देशों में देखिए या खारे देश में वहाँ नेता बन गए हैं या बड़े बड़े मंत्री पद पे हैं, कहीं जज है। तो ये सब ना एक इसका मतलब क्या है, एक जो ना पहचान हमारी इन्होंने क्रिएट किया है, इसमें लिख सकते हैं। बाकी सॉफ्ट कूटनीति का हिस्सा तो खड़े हैं ही, योग है या हेल्थ है, सब में। ब्रेन गेन, हम लोग पहले बोलते थे कि भाई ब्रेन जो है ना यहाँ से लोग माइग्रेट करके जा रहे हैं, ठीक ना, तो ब्रेन ड्रेन हो रहा है, लेकिन अब है ना ब्रेन गेन हो रहा है, मतलब कि है कि ये लोग ज्ञान कौशल को भारत भी ला सकते हैं, तो कहीं ना कहीं हमारे लिए एक पॉजिटिव वे में होगा ये ब्रेन गेन, इसका नया टर्म दिया गया है। अगला है प्रवासी कूटनीति में सहायक है, that means कि भारत के प्रधानमंत्री अपने हर एक विदेशी दौरे में वहाँ के प्रवासी से अवश्य मिलते हैं, या वो कभी फिनलैंड जाएं, जर्मनी जाएं, देखिएगा मोदी जी हमेशा ना अपने लोगों से वो अवश्य मिलते हैं, या जो विदेश मंत्री एस जयशंकर साहब हैं वो जब भी कहीं जाएंगे तो वो वहाँ के हमारे भारतीयों से जरूर मिलते हैं। ये इंपॉर्टेंस दिखा रहा है। जब भी कभी आप ऐसे लिखे हैं या मेंस का एग्जाम में लिखा है, ऐसे लाइन को लिखने से नंबर जो है ना ज़्यादा मिलने का चांस होता है। नेक्स्ट चलते हैं इसमें कि अब जो है ना ये जो प्रवासी भारतीय जो हमारे देश के बाहर रहते हैं, इनका सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी में क्या रोल है। देखिए कई तरह की डिप्लोमेसी होती थी। एक सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी तो ये है कि जहाँ बिना किसी जिसमें कि हम लोग यूज करते हैं मेनली धर्म को, कल्चर को, लैंग्वेज को, सिनेमा को, योग को, इन सब को हम लोग क्या बोलते हैं, सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी। एक होता है हार्ड पावर जहाँ की कुछ ना कुछ युद्ध का, वॉर का या ऐसा हम बात करते हैं, लेकिन यहाँ पे सॉफ्ट डिप्लोमेसी है। तो नरम शक्ति या सॉफ्ट पावर डिप्लोमेसी की अवधारणा पहली बार जो है ना 2004 में अमेरिका का एक राजनीतिक शास्त्री था, उसका नाम था जोसेफ नाई ने दिया था। और चीन जो है अभी देखिए पूरे दुनिया में अपने भाषा का जो है ना प्रसार कर रहा है, अपने कल्चर को प्रकार मतलब कि प्रसार कर रहा है। इसके पीछे जो चाइना इतना पूरे दुनिया में तेज गति से बढ़ने का एक वजह यह भी है कि वो अपने सॉफ्ट पावर बहुत अधिक पैसा खर्चा कर रहा है। कौन? चाइना। इंडिया भी कर रहा है तो इंडिया थोड़ा सा उससे पीछे है थोड़ा सा। तो यहाँ पे भारत की नरम कूटनीति के प्रमुख जो कौन कौन सा कंपोनेंट है तो जो कि हमारे भारतीय डायस्पोरा निभा रहे हैं। देखिए पहला है धर्म और संस्कृति। बौद्ध धर्म का प्रचार चाइना, जापान और भी जो देशों में हुआ है। हिंदू धर्म का प्रसार आपको दक्षिण एशिया में देखने को मिलता है। इस्लाम को, इस्लाम धर्म भारत को मध्य एशिया से जोड़ता है। तो कहीं ना कहीं ये क्या है, सॉफ्ट जो है ना पावर है। और इस अगला है दुनिया के कई देशों में अभी संस्कृत को पढ़ाई को लेकर जो है ना या तो अध्ययन कराया जाए, जहाँ पे शोध का काम जारी है। सबसे बड़ा चीज़ है योग। अगर भारत, भारत में जो है ना, क्योंकि योग तो प्राचीन काल से हमारे यहाँ चलता आ रहा है, तो 21 जनवरी को, एक सॉरी, 21 जून को जो अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया जाता है, ये हमारे मतलब सॉफ्ट पावर टूल का सबसे बड़ा सफल जो है ना कंपोनेंट है, आप इसमें लिख सकते हैं। और 2021 में दुनिया के लगभग एक सौ नाइन्टी, वन नाइन्टी टू देशों में योग शिविर लगा था। कहीं ना कहीं योग पूरे दुनिया में फैलने का मतलब है हमारा सॉफ्ट स्किल जो है ना फैल रहा है, और ये इसे बात को आप लिख सकते हैं। मैन सिनेमा, देखिए हमारे जो देश में जो भी मूवी बनती है, जो, जो भी गाना गाया जाता है, वो विदेश में सुना जाता है, आप ये लिख सकते हैं। शिक्षा में भारत के विश्वविद्यालय में कई सारे देशों के मतलब कि बच्चे पढ़ने आते हैं, चाहे वो नेपाल हो, अफगानिस्तान हो या और भी देशों के लोग आते हैं। हेल्थ में कोविड नाइन्टीन के दौर में हमने क्या किया था, पूरे दुनिया को ना पैरासीटामोल दिया था, बाकी जो है ना वैक्सीन हमने दिया पूरी दुनिया को। तो कहीं ना कहीं ये भी क्या है, एक हेल्थ भी आपका ना सॉफ्ट डिप्लोमेसी के तहत आता है। बाकी जो है ना स्वास्थ्य पर्यटन भी हमारे देश में कई लोग कराने आते हैं। हमारे यहाँ चूँकि प्राकृतिक चिकित्सा का ज़्यादा कॉन्सेप्ट अच्छा है, तो इसलिए कई सारे विदेशी लोग यहाँ आके अपना हेल्थ कराते हैं और अपना घूम भी लेते हैं। लोकतंत्र के समर्थक हम लोग हैं, चूँकि अमेरिका हो, जापान हो, जहाँ जहाँ लोकतांत्रिक प्रणाली है, ये लोग हम लोग आपस में अपने आप मिल जाते हैं। अक्सर देखिएगा हमारे देश के लोग वैसे देशों में जहाँ पर डेमोक्रेसी या लोकतंत्र है, ताकि लोगों का अपना राइट टू फ्रीडम हो या इक्वलिटी, ऐसे देश में जाते हैं तो कहीं ना कहीं ये कनेक्ट करता है हम लोगों को। अगला है सबसे बड़ा फोर्स बल या कार्यबल। हमारे देश के लोग अमेरिका या ब्रिटेन में IT sector में काम कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं ये भी जो है ना एक बड़ा जो है ना सॉफ्ट पावर का जो है ना कंपोनेंट है कार्यबल भी हमारे। नेक्स्ट अब यहाँ पे है कि ये तो ठीक है, इतना अच्छी अच्छी बात है, लेकिन अब जो है ना जो Indian Diaspora के साथ कुछ कुछ ना प्रॉब्लम भी है। तो यहाँ पर लिखा हूँ भारतीय प्रवासी से जुड़ी कुछ समस्या जो कि देश के बाहर में। पहला है कि इनके साथ संकट है पहचान का और नक्सलीय भेदभाव का। आए दिन समाचार पत्रों में कभी कोई आता है कि उन भारतीयों पर हमला हो गया, तो ये कहीं ना कहीं क्या है एक ना दिक्कत का बात है यहाँ पे। तो वही है पहचान का संकट और नक्सलीय भेदभाव होता है, जैसे कि स्थानीय लोगों के द्वारा भारतीयों के साथ अभद्र भेदभाव होता है। वहाँ की जो राष्ट्रवादी या अति राष्ट्रवादी सरकार जो होती है वो चाहती है कि नहीं यहाँ से बाहरी को भगाओ, ऐसा अभी जो आ रहा है कॉन्सेप्ट। और कहीं ना कहीं सांप्रदायिक घटनाएँ, आतंकवादी घटनाएं, और अभी रशिया यूक्रेन का लड़ाई में देखिए काफ़ी काफ़ी सारे लोग वहाँ से यहाँ आए, तो कहीं ना कहीं ये क्या संकट है हमारे प्रवासी के साथ या पूरे दुनिया को और भी प्रवासी का ऐसा संकट है। बाकी बढ़ते वैश्वीकरण, देखिए अब पहले 1990 के आसपास दुनिया के जो पश्चिमी देश थे वो वैश्वीकरण को बढ़ावा दे रहे थे, अब जो यही देश ना वैश्वीकरण का विरोध कर रहे हैं। कैसे? अब ये लोग ना क्या कर रहे हैं, अमेरिका हो या यूके, ये सब देश क्या कर रहे हैं, वीजा नियम को काफ़ी हार्ड या सख्त बना दे रहे हैं ताकि हमारे लोग वहाँ ना जा पा नहीं जा पाए। अगला है नागरिकता संबंधी समस्या, वहाँ के नागरिकता लेने में समस्या हो जाती है। अगला है प्रेफर या रेमिटेंस का यूज कहीं ना कहीं गलत चीज़ों में हो रहा है। हमारे देश के बहुत सारे जो लोग वहाँ से कमा के जब पैसा यहाँ भेजते हैं तो ऐसा मतलब कि आया है रिपोर्ट कि खालिस्तान मांग को मांग में इन लोग का पैसा चला जाता है। तो अभी देखिए देश में ना खालिस्तान का थोड़ा सा इशू काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया, मतलब ये कहीं ना कहीं हमारे देश के इंटरनल सिक्योरिटी मतलब कि आंतरिक सुरक्षा के लिए बहुत बड़ा खतरा है ये खालिस्तान समर्थन का इस तरह का मांग करना। नेक्स्ट जो है पश्चिम एशिया। पश्चिम एशिया में क्या है जो है ना वहाँ पे देखिएगा अभी कुछ दिन पहले वहाँ का जो लेबर लॉ है काफ़ी मतलब कि वो था हार्ड था, जिससे कि हमारे मजदूरों को काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। और कोविड नाइन्टीन के बाद प्रवासियों की स्थिति ठीक नहीं, क्योंकि अब लोगों में डर है कि बीमारी फैलेगा तो हम कहाँ जाएंगे, तो ये भी एक समस्या क्रिएट हुआ था। ऐसे आप पाँच छः पॉइंट वाइज अगर इतना लिख देंगे तो ये सफिशियंट आपका होगा प्रॉब्लम को लेकर। नेक्स्ट यहाँ पे है कि ठीक है इतना समस्या के बाद आप भारत सरकार इसके लिए क्या क्या प्रयास कर रही है, तो भारत सरकार देखिए प्रयास इसमें क्या है, सबसे पहला एक कार्यक्रम भारत का भारत को जानो का, मतलब इस, इस कार्यक्रम के जरिए जो है ना एटीन से लेकर थर्टी साल के युवा जो है हमारे देश आके जो है ना इंडिया के बारे में जान सकते हैं। अगला है वंदे भारत मिशन जो चलाया गया था, इसमें लगभग पैंतालीस लाख लोगों को कोविड नाइन्टीन के काल में इंडिया लाया गया था। अगला है प्रवासी बच्चों के लिए छात्रवृत्ति योजनाएं चलाई जा रही है, हमारी सरकार दे रही है ताकि वहाँ के बच्चे यहाँ के पढ़ सकें। प्रवासी तीर्थ दर्शन योजना है, मतलब कि प्रवासी लोग हमारे देश के अलग अलग जगहों पर घूम सके, तीर्थ यात्रा कर सके। नेक्स्ट है कि प्रवासी भारतीयों के लिए बीमा योजना, इंश्योरेंस की स्कीम काफ़ी अच्छा है। प्रवासी कौशल विकास है, मतलब कि यहाँ अगर स्किल करके यहाँ स्किल के लिए यहाँ बच्चे आ सकते हैं। नेक्स्ट जो है पासपोर्ट सुविधा आसान हमने कर दिया है। तो ये सब चीज़ ना कहीं ना कहीं भारत की सरकार जो है ना हमारे प्रवासियों के लिए कर रही है। तो इतना आप लिख सकते हैं पॉइंट वाइज। बाकी तो अब ये हो गया कि इतना तो हो गया भाई, समस्या हो गया, महत्व हो गया, कुछ भारत सरकार क्या हो रहा है ये। अब आगे है, आप जब कभी आंसर ख़त्म करेंगे उसमें आगे की राह क्या दिखाएंगे। देखिए आगे की राह इसमें क्या दिखाएंगे, हमारे पास अभी एक स्पष्ट नीति नहीं है डायस्पोरा को लेके, हमको एक स्पष्ट नीति बनानी पड़ेगी। दूसरा, प्रवासी भारती भारतीयों की एक डेटाबेस तैयार करना पड़ेगा, कितने लोग गए, कितने आए, वहाँ किन के साथ क्या समस्या, उनके साथ कनेक्ट होना पड़ेगा, ठीक है, तभी चीज़ें बेहतर होगा। अगला है कहीं ना कहीं एक कोऑर्डिनेशन कमेटी बनानी पड़ेगी, जैसे कि अभी विदेश मंत्रालय है और भी कुछ मंत्रालय है, सबके साथ आपको कनेक्ट करना पड़ेगा ताकि वहाँ जो लोग रहते हैं उनके साथ हम कुछ समस्या को सॉल्व कर सकें। बाकी भारतीय डायस्पोरा के साथ हमको संवाद कहीं ना कहीं बंद करना पड़ेगा, तभी चीज़ें ठीक रहेगा कि उन, उनको क्या दिक्कत है या और भी वो क्या चाहते हैं, क्या इसमें सुधार चाहते हैं, तब और अच्छा रहेगा। तो ये आप आगे की राह में क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। ये तो हो गया पूरा पूरा जो आपका पूरा ये टॉपिक हो। अब इसमें देखिए तीन चार क्वेश्चन मैं लाया हूँ, आप इसको लिखने का कोशिश करेंगे। पहला क्वेश्चन ये है कि भारतीय डायस्पोरा किस प्रकार नरम कूटनीति में सहायक हो, मतलब सॉफ्ट डिप्लोमेसी में कैसे ये हेल्प हमारे देश के लिए कर सकते हैं। इसको शॉर्ट में आप 100 या 150 वर्ड में लिखेंगे। दूसरा क्वेश्चन है भारत की विदेश नीति में भारतीय प्रवासी का क्या इंपॉर्टेंस है, वही इंपॉर्टेंस आपको बता दिया पॉइंट वाइज, आप लिख सकते हैं सौ वर्ड में आराम से, ये शॉर्ट आंसर है। अगला लॉन्ग क्वेश्चन बनाया हूँ कि वैश्विक मंच पर भारत को एक मजबूत शक्ति के रूप में स्थापित करने में प्रवासी भारतीय समुदाय की भूमिका पर चर्चा करते हुए इस दिशा में सरकार द्वारा किए जा रहे प्रयासों और इसकी चुनौतियों पर प्रकाश डालिए। ये आप आराम से चार सौ या चार सौ वर्ड में आराम से इसको लिख सकते हैं, जो ऊपर का नोट्स है। तो ये जो है ना आपका पूरा पूरा ये प्रवासी से जो भी क्वेश्चन पूछेगा मेंस में, मेरे ख्याल इतना ही एंगल बनता है। बाकी आप इसको तीन क्वेश्चन दिया गया, आप इसको लिखने का क्या करें, कोशिश करें। बाकी नेक्स्ट वीडियो में और भी करंट अफेयर्स, जैसे कि इसमें एक अभी जो हुआ था मीटिंग ग्लोबल साउथ, उसका मैं कराऊंगा। बाकी और भी कई सारे आईआर के टॉपिक हैं या इंटरनेशनल कई सारे इशू अभी आ गए हैं, इसको भी मैं समय के साथ जो है ना sixty eight sixty nine mains के लिए कर दूंगा। तो इसका हाँ पीडीएफ मैं अपने टेलीग्राम में शेयर कर देता हूँ। बाकी सिक्सटी एट के लिए, सिक्सटी नाइन्थ मेंस के लिए जीएस और एसए का प्रोग्राम चल रहा है, तो जिनको भी ज्वाइन करना है नीचे नंबर दिया वहाँ आप कॉल कर से पता कर सकते हैं। तो अब नेक्स्ट वीडियो में हम मिलेंगे, तब तक के लिए thank you.